नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो आयरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका का सेकेंड टी ट्वेंटी I match, इसके बाद जो मैचेज होंगे वो ओडीआई से स्टार्ट होंगे। तीन तारीख से वर्ल्ड कप शुरू हो रहा है, उसके ऊपर फोकस करेंगे। पैटर्न और फॉर्मेट मैं बिल्कुल सेम रखूंगा, क्योंकि इस बार अब अगले एक महीने के अंदर हमें Grand LEAGUE जीतना है। किसी भी तरीके से, किसी भी तिकड़म लगाकर, कुछ भी करके Grand LEAGUE जीतना है और आप सभी को जितवाना है। अच्छे रैंक लेके आना है, आप दिमाग में बैठा लीजिए और उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। मैं आपके साथ मेहनत कर रहा हूँ। मैं सिर्फ यूट्यूब पर व्यूज़ के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ। अगर बना रहा होता तो मैं ओडीआई मैच के हर मैच के वीडियो बनाता। मैंने वेदर रिपोर्ट पढ़ा, उसमें बारिश के चांसेज हैं और कोई भी मैच बारिश की वजह से जब उसमें बारिश की वजह से जब खलल पड़ती है ना, तो वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है, फिर वो मैच रिस्की जैसा होने लगता है। इसलिए मैं उस मैच को सीधा अवॉइड कर दिया। कोशिश करूंगा आप लोग भी अवॉइड करो, ताकि फोकस करो। हर मैच खेलने के लिए नहीं होता, Grand LEAGUE जीतना है, एक मैच भी काफ़ी होता है, लेकिन सोच समझ कर खेलना है, हर मैच को तरीके से चुनना है। ये नहीं कि हर मैच आप पैसे लगाते जाओ, आपके पैसे बर्बाद हो रहे हैं और लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे भी फोर्टी नाइन रुपीज़ जाते हैं तो मुझे भी फ़र्क पड़ता है। I hope आप सभी को फ़र्क पड़ता है। तो क्या ज़रूरत है हर मैच में अपना पैसा इन्वेस्ट करने का? आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। इसलिए इस वीडियो के अंदर मैं पार्टिकुलरली साउथ अफ्रीका और आयरलैंड में किस तरीके से मैच हो सकता है, आज मैं प्रॉपर तरीके से आपको टीम बनाकर यहीं पर दिखाने वाला हूं। इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एक एक करके समझिएगा मैं क्या कहने वाला हूं और किस पैटर्न पे मैं आज वीडियो में टीम बनाने वाला हूं, वो पैटर्न भी आप लोगों को दिखाने वाला हूं। कुछ यूट्यूबर हैं, मुझे इंस्टाग्राम पर मेरे दोस्तों का मैसेज आया था, आप ही में से बहुत सारे लोगों का मैसेज आया था कि मेरे कुछ वीडियोस ब्रह्मास्त्र के वीडियोस को कॉपी करके सेम टू सेम हूबहू ब्रह्मास्त्र के वीडियोस के कॉन्सेप्ट को, जो मैंने रिसर्च करके, सालों से रिसर्च करके जो मैंने वीडियो बनाया था, उन वीडियोस की कॉपी करके यूट्यूब पर लोग वीडियो बना रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं तिस्मार खां हूँ या मैं बेस्ट हूँ, बट मैं ये कह रहा हूँ कि अगर कोई वीडियो बनाता है तो कम से कम अपनी रिसर्च करो, अपनी एनालिसिस करो, अपने रिपोर्ट लोगों के सामने पेश करो। लोगों के किसी और यूट्यूबर की कॉपी करके वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। खैर, सब अपनी अपनी किस्मत की बात है। चलिए आज शुरू करते हैं इस तरीके से कि आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाए कि टीम किस तरीके से बनाना है, उसके ऊपर मैं पार्टिकुलरली फोकस करने वाला हूँ। चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। देखिए, सेकेंड टी ट्वेंटी I match है, उनतीस सितंबर नौ बजे से शुरू हो रहा है और ये मैच जो है ये भी अबू धाबी के ग्राउंड पर है, उसी ग्राउंड पर ये भी मैच खेला जाने वाला है। हो सकता है सेम ट्रैक हो या हो सकता है ट्रैक चेंज हो, लेकिन जो कुछ भी कंडीशन होगा वो सब कुछ मैं इसके अंदर आपको बताने वाला हूँ। आयरलैंड और साउथ अफ्रीका फिर से सेकेंड टी ट्वेंटी में आमने सामने दिखाई देने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं आयरलैंड की तरफ से पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। देखिए कोई चेंजेस मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है। रॉस एडायर है, Paul Stirling, Harry Tector, Campher, Rock, ठीक है, डॉकरेल हो गया, डायर, फिन हैंड, मैथ्यूज हेम्फ्रेस है, उसके बाद क्रेन क्रेग योंग हो गया, इसके बाद बेंजामिन वाइट हो गया। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन आयरलैंड की तरफ से होने वाले हैं।
आज कुछ छोटे प्लेयर ट्रंप प्लेयर में निकल के आने वाले हैं। पिछले मैच में भी मैंने आप लोगों को बोला था कुछ प्लेयर के बारे में। और अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा हम लोग पावर प्ले और डेथ के बॉलर्स के बारे में। देखिए, आयरलैंड की तरफ से हमफायर्स जो है वो हमफ्रेस, इसका नाम हमफायर्स नहीं है, एम हमफ्रेस, ठीक है, एम हमफ्रेस जो है पहला ओवर डाल रहा है। हालांकि कोई जरूरी नहीं है कि इस मैच के अंदर भी पहला ओवर डालेगा। मार्क डायर और क्रेग योंग ये दोनों इंपॉर्टेंट होंगे फिर से इस मैच के अंदर भी। फिन हैंड ट्रम्प प्लेयर आज के मैच में निकल जाएगा और ये पावर प्ले में छठा ओवर डाल के जा रहा है। बेंजामिन वाइट जो है वो सोलहवां ओवर है, फिन हैंड सत्रह, मार्क अडायर अठारह और क्रेग योंग जो है उन्नीस बीस, यानी कि उन्नीसवां और बीसवें में जो है ये तीन प्लेयर फिर से आपको वापस दिखाई देंगे सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस में। चलिए अब थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि साउथ अफ्रीका की तरफ से पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या है। मुझे नहीं लगता है कि साउथ अफ्रीका कोई चेंजेस करेगी, आ, फिर भी रिकेल्टन जो है और हेनरिक्स ये दोनों ओपनिंग करने आएंगे। ब्रिस्के हो गया, एडन मार्कराम, टी स्टब्स, मुल्डर हो गया, क्रगर, इसके बाद आपके we Fortune है, बार्टमैन है, पीटर है और लिजार्ड विलियम्स है। एक चीज़ जो हम देख रहे हैं कि दोनों टीम जो है ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स को खिला रही है, ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर्स को, चूंकि बैटिंग विकेट है तो एक तरीके का बैलेंस्ड भी कहा जाए। ओवरऑल अगर देखा जाए तो छः से सात प्लेयर जो हैं वो बॉलिंग कर सकते हैं। तो बॉलिंग ऑप्शन से हमें हमें जो है आपको रोटेशन करना पड़ेगा। बैटिंग सेक्शन जो है वो थोड़ा सा फिक्स दिखाई दे रहा है, उसमें ज़्यादा रोटेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब देख लेते हैं पावर प्ले के जो ओवर्स हैं। लिजार्ड विलियम्स पहला और छठा ओवर करते हुए जा रहा है, मुल्डर जो है दूसरा और चौथा, बार्टमैन तीसरा और पांचवा। अब अगर डेथ की बात करें तो डेथ ओवर्स में लिजार्ड विलियम्स और पैट्रिक क्रगर जो है ये बीसवां ओवर डाल रहा है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि आज भी 18 से 20 ओवर जो है वो क्रगर करके जाएगा। बार्टमैन और लिजार्ड विलियम्स ये दोनों डेथ में दिखाई देने वाले हैं। इसके बाद एन पीटर जो है वो सोलहवां ओवर करते हुए दिखाई दे रहा है। देखिए स्कोरिंग पैटर्न मैंने पिछले मैच में भी बताया था कि सेकेंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम जो है वो ज़्यादातर रन चेस करके मैच जीत रही है। तो चेजिंग जो पैटर्न है वो हमें सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है। स्पिनर्स को ज़्यादा हेल्प नहीं मिल रहा है, चाहे वो फर्स्ट इनिंग हो या सेकेंड इनिंग हो। फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा स्पिनर्स हमें दिखाई दे रहे हैं कि एक से तीन ओवर मतलब फर्स्ट ओवर में दिखाई दे रहा है विकेट लेने का चांसेस, लेकिन ओवरऑल सेकेंड इनिंग में उतना स्पिनर हेल्प नहीं मिल रहा है, खास तौर से इस ग्राउंड पर। और अभी तक जो भी हम सिनारियो देख रहे हैं वो यही देख रहे हैं कि सेकेंड इनिंग में रन चेस किया जा रहा है। इनफैक्ट आप देखिए दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, चार विकेट, एक विकेट, ये मैच चेज नहीं हुआ और यहाँ पर टीम लगभग ऑल आउट हो गई थी, तो वो चेज नहीं हुआ इसलिए ज़्यादा विकेट गिरा। लेकिन उसके बाद चार एक पाँच यानी कि दो से पांच विकेट पर रन चेस किया जा रहा है सेकेंड इनिंग में। फर्स्ट इनिंग में ओवरऑल पांच से आठ विकेट गिरते हुए दिखाई दे रहा है फर्स्ट इनिंग में, और स्कोरिंग पैटर्न जो होगा वो 160 के अराउंड आपको देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल कम से कम 160 देखने को मिल सकता है दोनों ही टीम से।
दोनों ही टीम से देखने को मिल सकता है। हो सकता है साउथ अफ्रीका बैट फर्स्ट करे तो कहीं 180 या फिर 200 स्कोर भी देखने को मिल जाए। हालांकि 200 का स्कोर यहां पर अभी तक नहीं बना है पिछले मैचेस जो हम देख रहे हैं, जिसके अंदर देखिए सबसे हाईएस्ट स्कोर जो है वो 188 था, 179 था। इसके बाद सारे स्कोर जो है 160, 150 के अराउंड ही आपको देखने को मिल रहा है। अब देखिए फर्स्ट इनिंग की बैटिंग ऑर्डर को अगर ध्यान से देखा जाए तो थोड़ा सा मिला जुला असर लग रहा है। अगर हम रेशियो की अगर बात करें तो ओवरऑल कंडीशन हम जो देख रहे हैं वो आपके सामने मैं यहाँ पे क्रॉस कर रहा हूं ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आ जाए कि क्या हो रहा है। ठीक है, देखिए ओवरऑल अगर हम देख रहे हैं तो फर्स्ट इनिंग में पावर प्ले से, मतलब फर्स्ट इनिंग में कम से कम तीन बैट्समैन में से ज्यादातर बैट्समैन ओपनिंग जोड़ी जो है वो फ्लॉप हो रही है। इनफैक्ट मैंने आपको बोला था स्कोरिंग पैटर्न के समझते हुए टीम बनाने का। देखिए यहां पर जो है टॉप थ्री बैट्समैन जो है फ्लॉप हुए थे। ठीक है, पहला मैच है हुआ जब टॉप थ्री बैट्समैन फ्लॉप हुए, यहां भी टॉप थ्री फ्लॉप हुए, यहां भी टॉप फोर फ्लॉप हुए। तो कहीं ना कहीं एक चीज जो है हमें समझ में आ रही है कि ओपनिंग जोड़ी जो है यहां पर थोड़ा सा हेल्प नहीं मिल रहा है। लेकिन कुछ मैचेज ऐसे भी हैं जहां ओपनिंग जोड़ी कमाल करके गई है, जैसे कि तीन नंबर मैच, यहां पर दोनों ओपनर खेले, बाकी के प्लेयर फ्लॉप हुए। यहां पर वन डाउन और एक ओपनर अच्छा खेला, बाकी के टीम प्लेयर फ्लॉप हुए। तो कहीं ना कहीं ये जो स्कोरिंग पैटर्न है ना, ये कंफ्यूज करने वाला है। तो इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने टीम का पैटर्न बनाया। वो पैटर्न क्या है तो देखिए, सबसे पहला एक टीम मैंने बनाया, पहला टीम जो है वो तीन नंबर के पैटर्न पे बनाया जब दोनों ओपनर खेल के गए। फिर एक मैंने ये जो दो नंबर का टीम बनाया है वो आपको इस पैटर्न पे बनाया है। फिर एक टीम बनाया मैंने इस पैटर्न पर, तीन टीम। अब तीनों टीम का पैटर्न किस तरीके से बनता है ये मैं आपको बेसिकली यहां पर समझाने वाला हूं। ठीक है, तो मान लेते हैं कि जो पहला टीम है यहां पर दोनों ओपनर अच्छा खेल कर गए, दूसरे टीम में एक ओपनर फ्लॉप हुआ लेकिन एक ओपनर और दूसरा जो प्लेयर है वो ठीक ठाक खेला, फिर पांचवें नंबर का खिलाड़ी। तीसरे टीम में मानकर चलते हैं एक ओपनर फ्लॉप हुआ लेकिन टॉप फोर बैट्समैन जो है वो बहुत बढ़िया खेल कर गए। तो इस कंडीशन से हम जब टीम बनाएंगे तो वो पैटर्न क्या होगा और किस किस खिलाड़ी को हम रखेंगे, उसके अकॉर्डिंग मैंने यहां पर जो है टीम आपके सामने बनाकर दिखा दिया। अब इस चीज को समझते हैं। पहला मैच यानी कि तीन नंबर का पैटर्न, और ये मैंने किया है कब, जब आयरलैंड की टीम बैट फर्स्ट करती है, बैट सेकंड करते हुए यानी कि साउथ अफ्रीका बैट फर्स्ट करती है। अगर इस कंडीशन से आपको टीम चाहिए तो कमेंट करना, जब ज्यादा से ज्यादा लोग कमेंट करेंगे तो मैं इस तरीके से तीन से छह टीम आपको पैटर्न पे बनाकर टेलीग्राम पर भेजूंगा। और अगर नहीं कमेंट करते हो तो मैं समझ जाऊंगा कि आप लोग खुद से बना रहे हो, और जब खुद से बना रहे हो तो मुझे बनाने की मेहनत करने की जरूरत नहीं है। देखिए यहां पर मैंने क्या किया कि दोनों ही ओपनर को टीम में शामिल कर दिया। ठीक है, यानी कि दोनों ओपनर को हमने टीम में पिक कर लिया। पहला टीम अगर अगर दोनों ओपनर ने ही करीबन डेढ़ सौ रन बना दिए, ऐसा बहुत कम बार होता है, लेकिन अगर ऐसा होता है तो, क्योंकि Grand LEAGUE में अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि जो हम नहीं सोचते हैं वही होता है, तो उस हिसाब से हमने पॉल स्टर्लिंग और रॉस एडायर को लिया, जो कि दोनों के सिलेक्शन परसेंट जो है वो तीस परसेंट से नीचे है। बहुत कम लोग इन लोगों को लेकर जाने वाले हैं, लेकिन फिर भी हमने इनको अपनी टीम में शामिल कर लिया। ठीक, दूसरा टीम बनाया, ये जो है ये पहले नंबर टीम का पैटर्न है, पहला नंबर, जहां पर हमने एक ओपनर को लिया और फिर दूसरा वन डाउन के प्लेयर को लिया। आप चाहो तो स्टर्लिंग के जगह पे रॉस एडायर के साथ भी आप जा सकते हैं, याद रखिएगा, यानी कि कोई एक ओपनर चाहिए तो हमने यहाँ पे पॉल स्टर्लिंग को रखा, आप चाहो तो यहाँ पे रॉस एडायर को रख सकते हो। और इसके बाद हैरी टेक्टर हो गया। ये टीम बनाया मैंने सात नंबर को पैटर्न को देखते हुए, जहां पर हमने टॉप फोर बैट्समैन को रखा, यानी कि एक ओपनर। अब आप यहां पर आप इसके जगह पे किसको रख सकते हैं, रॉस एडायर को, ठीक है। अब हमने क्या किया, एक नंबर एक ओपनर को रखा, दोनों ओपनर में से एक ओपनर हो गया, फिर तीन नंबर का खिलाड़ी, फिर चार नंबर का खिलाड़ी और फिर पांच नंबर का खिलाड़ी। तो इस तरीके से हमने टॉप फोर बैट्समैन को रखा, यानी कि कोई एक ओपनर फ्लॉप होता है और हमने लिख रखा यहां पर कि एक ओपनर को फ्लॉप करके बाकी के जो प्लेयर हैं सब तीस चालीस तीस पैंतीस अट्ठाईस तीस रन बनाकर जा रहे हैं। इस तरीके से पैटर्न भी हो सकता है और उस पैटर्न में हमने ये चार खिलाड़ियों को टीम में शामिल कर लिया। ये तब है जब आयरलैंड की टीम बैट फर्स्ट करती है। क्लियर है? ये पैटर्न मैंने बनाया, ये पहला नंबर का पैटर्न है जो मैंने चार्ट दिया है, उस चार्ट से पहले चार्ट का है, ये तीसरे चार्ट का है और ये सातवें का है। समझ गए? इस तरीके से मैंने यहां पर प्लेयर को रख लिया। फिर हम आते हैं यहां पर फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर। अब फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर में जो हम समझ रहे हैं कि पहले नंबर के चार्ट में किसे विकेट मिल रहा है, जैसे लेग स्पिनर को किसी को विकेट मिल गया, ठीक है, तो विकेट हालांकि मिल रहा है। अगर ओवरऑल कंडीशन देखा जाए तो देखिए लेफ्ट आर्म पेसर्स को विकेट यहां पर मिल रहा है, लेकिन लेफ्ट आर्म पेसर्स तो कोई है नहीं, तो राइट आर्म पेसर्स जो है वो यहाँ पे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो रहा है, right arm fast medium pacer, और दूसरा जो होगा वो होगा राइट आर्म मीडियम, तीसरा हो सकता है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या फिर लेग स्पिनर, यानी कि कोई एक स्पिनर जो है एक से दो विकेट लेके जा सकता है फर्स्ट इनिंग में। क्लियर है? और उस बेसिक पे जैसा कि हमने बनाया तीन नंबर का पैटर्न, एक नंबर का पैटर्न और सात नंबर का पैटर्न, समझिएगा। अब इनके पैटर्न के अकॉर्डिंग जो मैंने प्लेयर्स को चुने हैं, यानी कि फर्स्ट इनिंग के बॉलिंग, तो अब देखिए हमने यहां पर स्टर्लिन और रॉस डायर दोनों को ले लिया था, ये सेम है, ये सेम है, दिख रहा है आपको, ये सेम है जो मैंने पहले से लिया। अब हमने बॉलिंग डिपार्टमेंट में ऐड किया, किसे किसे यहां पर ऐड किया, लिजार्ड विलियम्स, एन पीटर और पी क्रगर। आप चाहो तो यहां पे मुल्डर को भी रख सकते हो, ठीक है, मुल्डर को रख सकते हो। यहां पे विलियम्स हो गया, एन पीटर हो गया। अब आप चाहो तो यहां पर पीटर के जगह पे फॉर्चून को रख सकते हो, स्पिनर, समझिएगा, फॉर्चून हो गया। यहां पे आप लिजार्ड विलियम्स के जगह पे आप किसे रख सकते हो, बार्टमैन को रख सकते हो। यानी कि आप ये कन, अगर आप एक से ज्यादा टीम बना रहे हो, अगर आप 20 टीम के साथ जा रहे हो तो इनको सेम रखकर चेंजिंग कहां करना है, जैसे पीटर के साथ आपने विलियम्स को रखा, फिर पीटर के साथ आपने बार्टमैन को रखा, उसके बाद क्या करना है, विलियम्स को हट, रखो, पीटर को हटा के बी फॉर्चून को रख दो, और फिर बी फॉर्चून को रख के यहां पे आप बार्टमैन को रखो, इसको आप एक्सचेंज कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आते हैं इस वाले टीम में, यहां पर हमने रखा विलियम्स, फॉर्चून और पीटर। आप चाहो तो विलियम्स, फॉर्चून और यहां पे किसे रख सकते हो, बार्टमैन के साथ भी आप जा सकते हो, ठीक है, बार्टमैन के साथ। अब नेक्स्ट आप क्या करोगे यहां पर कि एन पीटर, बी फॉर्चून और एल विलियम्स, इनके साथ जाओगे। तीसरा कॉम्बिनेशन होगा क्या कि आप बी फॉर्चून को रखो, यहां पर पीटर को हटा दो, बार्टमैन को रखो और एल विलियम्स के जगह पे आप मुल्डर के साथ भी जा सकते हो। ये कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो। फिलहाल मैंने ये कॉम्बिनेशन यहां पर रखा। इसके बाद यहां पर बी फॉर्चून, मुल्डर और विलियम्स, ये रोटेशन आपको आज के मैच में, मैं बता दे रहा हूं आपको, आज के मैच में सबसे ज्यादा जो रोटेशन करना होगा वो बॉलिंग सेक्शन में करना होगा। बॉलर्स बहुत ज्यादा आज लोगों को कंफ्यूज करने वाले हैं, क्योंकि ऑलराउंडर और बॉलर मिला के बहुत ज्यादा प्लेयर हो रहे हैं, बहुत ही ज्यादा, ठीक है। तो ये अब यहां पर समझिएगा कि मैंने क्या रखा। जैसे कि मान लेते हैं कि ये दोनों, ठीक है, ये दोनों अगर तकरीबन 150 या 140 रन बना देते हैं दोनों मिलकर, तो जाहिर सी बात है कि पावर प्ले के बॉलर, ठीक है, और मतलब कि पहले ओवर से लेके 14-15 ओवर तक कोई विकेट नहीं गिरेगा। तो वो सोचकर मैंने क्या रखा कि 15 के बाद 16 या 17वें ओवर के बीच में आपको पीटर दिखाई देगा, तो मैंने उसे रखा। विलियम्स को रखा, चूंकि ये 18 से 19वें ओवर में दिखाई दे सकता है, इसलिए मैंने इसे रखा। क्रगर हो सकता है 20वां ओवर फिर से डाले, और अगर नहीं तो फिर इसके जगह पे आप यहां पर अगर रख सकते हो तो आप यहां पे बार्टमैन को रख सकते हैं। क्लियर है? यही सोचकर इन बॉलर्स को मैंने कॉम्बिनेशन में ट्राई किया है। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होंगी। समझ में आ रहा है तो गाइस प्लीज कमेंट जरूर करो। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो कम से कम कमेंट और लाइक तो बनता है। अब आइए आते हैं सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर। यहां पर हम एक चीज देख रहे हैं, मैंने आपको पिछले मैच में ही बताया था, जैसे कि यहां पर देखिए टॉप थ्री जो बैट्समैन है यहां पर खेले, यहां भी वही हुआ। देखिए इसके बाद आपको यहां भी हुआ, ये पैटर्न आपको देखने को मिला है जो लास्ट वाला मैच हुआ था। अगर आप लोग सेम पैटर्न से टीम बनाते तो जो आपको टीम है बिल्कुल परफेक्ट बैठती। इसीलिए आज मैं इन पैटर्न्स को देखते हुए ही टीम रेडी किया हूं। अब मैंने कौन से पैटर्न लेके चला है, तीन एक और सात। अब इन पैटर्न के आधार पे मैंने जो सेकेंड इनिंग में बैटिंग ऑर्डर मैं किसे किसे ऐड किया वो आपको दिखा रहा हूं। आप चार्ट का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपको प्रॉपर पता चले। अब पहले तीन नंबर के टीम के अकॉर्डिंग मैंने यहां पर दोनों ओपनर को रखा, ठीक है। इसके बाद दोनों ओपनर चले, एक नंबर दो नंबर दोनों खिलाड़ी चले, ठीक है। तीन और चार नंबर का जो खिलाड़ी है वो फ्लॉप हो गया, इसलिए मैंने सीधा यहां पर रखा किसे, टी स्टब्स को। आप चाहो तो मुल्डर के साथ भी जा सकते हो या फिर आप चाहो तो टी स्टब्स के जगह पे एडन मार्करम को रख सकते हो। नीचे का आप देख रहे हो बिल्कुल सेम है, यहां पर नीचे का सेम है, यहां पर ये सेम है। हमने सिर्फ किसे ऐड किया है, बैट्समैन को। अच्छा, एक कंडीशन और भी हो सकता है कि सेकेंड इनिंग में टॉप थ्री बैट्समैन फ्लॉप हो जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो आप समझ रहे हो बहुत लोगों की टीम की तहस नहस हो जाएगी। और अगर ऐसा होता है तो हमारे पास टी स्टब्स और एडन मार्कराम ये दोनों तगड़े खिलाड़ी हैं। चूंकि एडन मार्क सेकेंड इनिंग में अच्छा खेलता है इसलिए एडन मार्क को रखा। टी स्टब्स पिछले मैच में फ्लॉप किया था, खिलाड़ी अच्छा है इसलिए मैंने इसे भी टीम में शामिल कर लिया। सेम यहां पर टॉप थ्री बैट्समैन ही आपको अच्छा खेलकर जाएं। हो सकता है कि टॉप थ्री जैसा पिछले मैच में हुआ तो टॉप थ्री बैट्समैन यहां पर अगर अच्छा खेलकर चले जाते हैं, यही मैच जितवा देते हैं, तो फिर ना तो हमें टी स्टब्स की जरूरत पड़ेगी ना ही हमें एडन मार्कराम की जरूरत पड़ेगी। तो अगर इन लोगों की जरूरत नहीं पड़ती है तो हमारे पास ये खिलाड़ी आ गए। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो ये हमने पैटर्न यहां पर बना दिया। इसके बाद सेकेंड इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर, अगर सेकेंड इनिंग की बॉलिंग ऑर्डर को ध्यान से देखा जाए कि किसे किसे कितना विकेट मिल रहा है, ये चार्ट है। बट अब इसको एग्जीक्यूट कैसे करेंगे तो वो मैं आपके सामने यहां पर दिखा रहा हूं। अब फाइनल टीम जो बन के आ रही है वो इस तरीके से फाइनल टीम बन के आ रही है। यहां पर हमने किसे रखा, मार्क अडायर, क्रेग योंग और फिन हैंड। ये हमने ट्रम्प प्लेयर चुना। आप इसके जगह पे हम फेयर्स को रख सकते हो, इसके जगह पे आप चाहो तो हम फेयर्स को रख सकते हो। फिलहाल मैंने ट्रम्प प्लेयर में फिन हैंड को रखा है। अब यहां पर देखिए क्या हो गया, जो रोटेशन करना होगा वो यहां पर करना होगा। क्रगर के जगह पे मुल्डर या आप चाहो तो कैम्फर को लेके जा सकते हो, बट ये मैंने रोटेशन रखा है। यहां पर रॉस अडायर को कैप्टन बना दिया, हेनरी रेजा हेंड्रिक्स को वाइस कैप्टन बना दिया, ठीक है, कि दोनों साइड से तगड़े खेल के जाए, दोनों में से कोई एक ओपनर। अब इसके बाद हमने इस टीम को रखा, यहां पर भी हमने इन बॉलर को सेम रखा, ठीक है। यहां पर ये तीन बॉलर पहले से थे, ये तीन बॉलर ऐड कर दिए, और ये ऐड किए तो क्यों किए इसके बारे में बात करनी है। अगर ऐसा हो जाता है कि टॉप थ्री बैट्समैन फ्लॉप हो जाते हैं स्टार्टिंग के, तो वो कौन लेकर जाएगा, मार्क अडायर, क्रेग योंग। अब आपको रोटेशन कहां करना होगा, फिन हैंड के जगह पे। हो सकता है कि फिन हैंड के जगह पे हम फेयर्स जो है वो एक एक आध विकेट स्टार्टिंग में ही लेकर चला जाए और बाकी का जो विकेट है मार्क अडायर और क्रेग योंग ये डेथ में लेकर चले जाए, ऐसा हो सकता है। तो इस कंडीशन से हमने यहां पर रखा। आप चाहो तो फिन हैंड के जगह पे हम फेयर्स को अपने टीम में शामिल कर सकते हो। तो I hope आपको ये रोटेशन समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूं, ठीक है। अब हमने यहां पे हो सकता है कि स्टार्टिंग में विकेट गिरने के बाद कोई विकेट अगले 18 ओवर तक ना गिरे तो सीवीसी इन लोगों को रखा, ठीक है। दोनों खूब खेले, यानी कि चेस तो हो रहा है सेकेंड इनिंग में, ज्यादातर सेकेंड इनिंग में चेस हो रहा है, तो हो सकता है चेस करते हुए दोनों अच्छा खेल कर जाए। तो मैंने मार्करम को कैप्टन और स्टब्स को वाइस कैप्टन बनाया। चूंकि हो सकता है कि ऑफ ब्रेक स्पिन के तौर पे अगर ये दोनों अच्छा खेल कर जाते हैं तो बीच में शायद मार्करम जो है बॉलिंग कराए तो विकेट मिल जाए, तो कैप्टन वाइस कैप्टन आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर सकते हो। टी स्टब्स को कैप्टन, मार्करम को वाइस कैप्टन। अब आते हैं थर्ड नंबर टीम में। थर्ड नंबर टीम में मैंने क्या किया, हमने सिर्फ हेम्फायर्स को रखा, क्योंकि ये जो हेम्फायर्स है वो तेरहवा ओवर और पंद्रहवा ओवर के बीच में दिखाई देने वाला है। हो सकता है कि रेजा हेंड्रिक्स, रिकल्टन ये दोनों अच्छा खेल कर जाएं, कम से कम 10 ओवर से अच्छा खेल कर जाएं। हो सकता है कि तेरहवें ओवर बारहवें ओवर में कोई विकेट मिले, तो वो विकेट किसे मिलेगा? वो विकेट या तो फिन हैंड को मिलेगा, वो विकेट या हम्फेयर्स को मिलेगा, या वो विकेट हो सकता है सी कैम्फर को मिले। हो सकता है ऐसा अगर ये अच्छा खेलते हैं तब। और उस कंडीशन में हमने यहां पर रखा, आप चाहो तो फिन हैंड को भी रख सकते हो। और इसके बाद एक विकेट गिरे, सिर्फ एक विकेट गिरे और ये लोग रन चेस कर ले और वो एक विकेट जो है वो हम्फेयर्स को मिले और इसके बाद तीन नंबर का खिलाड़ी जो है वो ब्रिज के आए और अच्छा खासा खेलकर चला जाए। तो आपके सामने ये हो गया। आप चाहो तो मुल्डर के जगह पे आप इनके क्रेग योंग या फिर फिन हैंड या फिर मार्क अडायर, इनके साथ भी आप जा सकते हैं। तो इस तरीके से जो है फाइनल टीम मैंने बनाया। यहाँ पे रेजा हेंड्रिक्स को कैप्टन कर दिया और बी फॉर्चून या फिर लिजार्ड विलियम्स, इन दोनों में से किसी एक को वाइस कैप्टन कर दीजिए। हालांकि कैप्टन और वाइस कैप्टन कहां से निकलेंगे ये तो हम आपको साढ़े आठ बजे तक बता देंगे, ठीक है। लेकिन फिलहाल ये जो है कॉम्बिनेशन मैंने ट्राई कर दिया। अब आपके सामने ये सही है, इस तरीके से बनाना गलत है, क्या है, आप हमें प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर ये पैटर्न और इस तरीके से फॉर्मेट आपको सही लगता है तो फिर मैं इसी तरीके से और भी टीम आपको यहाँ पर बनाकर प्रॉपर तरीके से दिखाऊंगा, जिससे कि आपको बहुत सारे हेल्प मिल सकते हैं। अब देखते हैं वेन्यू पर जो प्लेयर का रिकॉर्ड है। देखिए रॉस एडायर जो है एक मैच खेला 18 रन बनाया था। पॉल स्टर्लिंग जो है 12 मैच में तीन सौ चौवन रन है, 32 का एवरेज है। और हैरी टेक्टर 5 मैच में चौसठ रन, मात्र 16 का एवरेज है। सी कैम्फर जो है 3 मैच में 80 रन, 40 का एवरेज है। और नील रॉक का 2 मैच में 38 रन, 19 का एवरेज है। इसके बाद जी डॉकरेल हो गया, 5 मैच में तिरपन है। और मार्क अडायर 5 मैच में 45 रन है, 11 का एवरेज है। बैटिंग से अगर देखा जाए तो सबसे अच्छा जो एवरेज दिखाई दे रहा है वो पॉल स्टर्लिंग का दिखाई दे रहा है, इसके बाद सी कैम्फर का है और तीसरा प्लेयर हो सकता है नील रॉक।
अब आइए बॉलिंग सेक्शन से देखा जाए। बॉलिंग सेक्शन से सी कैम्फर को दो मैच में चार विकेट मिले हैं, ये ग्राउंड का रिकॉर्ड है। डॉकरेल आठ मैच में चार विकेट है, मार्क अडायर को सात मैच में ग्यारह विकेट है, तो ये प्लेयर आज फिर से इंपॉर्टेंट बनने वाला है। फिन एन को एक मैच खेला, विकेट नहीं मिला। हम्फेयर्स को एक मैच में विकेट नहीं मिला। क्रेग योंग चार मैच में सात विकेट लेके जा चुका है। तो ये जो दो प्लेयर हैं ये फिर से इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आज के मैच में भी, चूंकि इस ग्राउंड पर इन लोगों का जो रिकॉर्ड है वो बहुत ही बेहतरीन है। अब आयरलैंड के प्लेयर जो हैं हेड टू हेड का रिकॉर्ड किसका कैसा है। रॉस अडायर एक मैच में 18 का एवरेज है, पॉल स्टर्लिंग छह मैच में इक्यानवे रन मात्र 15 का एवरेज है, हैरी टेक्टर जो है छह मैच में 100 रन 17 का एवरेज है। अच्छा, एक टीम ऐसा भी बनाना है जिसमें आपको टॉप थ्री बैट्समैन जो है फ्लॉप कर देने हैं। याद रखिएगा, अगर आयरलैंड बैट फर्स्ट करती है तो फिर एक टीम ऐसा भी बनाना है जिसमें Ross Adair flop, Harry Tector flop, Paul Stirling flop. फिर से वापस उसी तरीके से मैच देखने को मिल सकता है जिसमें नील रॉक, सी कैम्फर ये लोग अच्छा खेल कर जाए, बट ऐसी संभावनाएं थोड़ी सी कम है, इसलिए मैंने उस पर फोकस नहीं किया। आप चाहो तो बना सकते हो। ठीक है, सी कैम्फर जो है तीन मैच में अड़सठ रन बनाया है, तेईस का एवरेज है। एन रॉक जो है एक मैच में सैंतीस रन पिछले मैच में, और डॉकरेल पांच मैच में नवासी रन अठारह का एवरेज है। मार्क अडायर जो छह मैच में पैंतीस रन सात का एवरेज है। Bowling section head to head में यानी कि साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट किसका अच्छा है, तो सबसे पहले जो अच्छा है वो है मार्क अडायर का, ठीक है, जिसमें छह मैच में सात विकेट लेके गया है और बाकी के प्लेयर का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। क्रेग योंग जो है ये भी तीन मैच खेले हैं, तीन मैच में दो विकेट लेकर गए हैं, हालांकि दो रिकॉर्ड इनका भी ठीक ठाक है। ये दोनों का जो रिकॉर्ड है वेन्यू पे ठीक है और हेड टू हेड में भी विकेट लेने वाले खिलाड़ी जो हैं वो यही बनते हैं। अब हम देखते हैं यहाँ पर कि फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग में किसका रिकॉर्ड कैसा है। तो देखिए रॉस अडायर सेकेंड इनिंग में यूजुअली अच्छा खेलता है, तेईस का एवरेज है और पॉल स्टर्लिंग का बोथ परफॉर्मेंस है, बट फर्स्ट बैट में स्टर्लिंग जो है अच्छा खेलते हैं और मार्क ये रॉस अडायर जो है सेकेंड बैट में थोड़ा सा बढ़िया परफॉर्मेंस रहता है, बट फिर भी आप फर्स्ट इनिंग में भी ट्राई करना। और मैंने जैसा बोला कि टॉप थ्री बैट्समैन को भी आपको फ्लॉप करना है फर्स्ट इनिंग में। हैरी टेक्टर फर्स्ट बैट में अच्छा खेलता है, आप इसके साथ जा सकते हैं। सी कैम्फर दोनों इनिंग में लगभग बराबर परफॉर्मेंस है, दोनों इनिंग में लगभग बराबर है, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो। नील डॉग का भी बोथ परफॉर्मेंस होता है, दोनों इनिंग में लगभग बराबर परफॉर्मेंस है, बट एवरेज थोड़ा सा कम है, लेकिन अब जैसे जैसे और इंटरनेशनल मैचेस खेलेगा तो इसके परफॉर्मेंस जो है और बेहतरीन होते चले जाएंगे। खिलाड़ी अच्छा है। जी डॉकरेल देखिए 39 विकेट फर्स्ट इनिंग में, 44 विकेट सेकंड इनिंग में, यानी नवासी मैच में इसने कितने विकेट लिए, सॉरी तिरानवे इनिंग में तिरासी विकेट लेके गया है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बट अगर आप इसको रखने और ना रखने की बात है तो मैं आपको यही बोलूंगा कि ये बोथ परफॉर्मेंस वाला खिलाड़ी है और ट्रम्प प्लेयर हो सकता है, बेसिकली ये ट्रम्प प्लेयर हो सकता है। मार्क अडायर तिहत्तर विकेट फर्स्ट इनिंग में, और तो आप इसको कब रख सकते हो, फर्स्ट बॉल में आप इसे जरूर ट्राई करना। फिन हैंड फर्स्ट बॉल में मार्क अडायर को कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हो। फिन हैंड ग्यारह मैच में सात विकेट, यानी कि ये दोनों ही मैच में, दोनों ही इनिंग में लगभग बराबर है, बोथ इनिंग में परफॉर्मेंस अच्छा है। हेम्फायर्स फर्स्ट बॉल में अच्छा परफॉर्मेंस देता है। और इसके बाद क्रेग योंग की बात करें तो ये भी फर्स्ट बॉल में अच्छा परफॉर्मेंस देता है। और बेन वाइट की अगर बात करें तो ये दोनों ही इनिंग में लगभग बराबर है। पिछले मैच में मेरे ट्रम्प प्लेयर था लेकिन नहीं चला। मैं इसे फिर से आज, हालांकि स्पिनर को उतना हेल्प नहीं मिल रहा है इसलिए थोड़ा सा नज़रअंदाज करूंगा। तो ये फिलहाल आज का आयरलैंड के स्टेट्स और रिकॉर्ड से first inning second inning, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स का वेन्यू का रिकॉर्ड, तो वेन्यू पे हालांकि ज़्यादा ये लोग मैच नहीं खेले हैं सिवाय मार्कराम का, तीन मैच में सत्तावन है, अट्ठाईस का एवरेज है। रिकेल्टन जो है एक मैच में छिहत्तर रन बनाया और बाकी की ये दोनों का कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, हालांकि एक मैच खेले हैं। मैंने आपको क्या बोला था याद है कि इससे पिछले मैच में रेजा हेंड्रिक्स फ्लॉप प्लेयर था, सीरीज के अकॉर्डिंग प्लेयर अच्छे खासे परफॉर्मेंस देते हैं। मैंने आपको क्या बोला था कि इस सीरीज में रिकेल्टन जो है, ये रेजा हेंड्रिक्स जो है वो अच्छा परफॉर्मेंस देगा, मैंने बोला था वीडियो के अंदर। फिलहाल बॉलिंग सेक्शन से देखा जाए वेन्यू पर, ठीक है, तो वेन्यू के ऊपर पी क्रगर एक मैच खेला, चार विकेट लेके गया है, बाकी सबके एक एक विकेट है। साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स का हेड टू हेड का रिकॉर्ड, रेजा हेंड्रिक्स चार मैच में दो सौ छत्तीस रन, उनसठ का एवरेज है, बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है। ब्रिस्के की बात करें एक मैच में उन्नीस और रिकेल्टन एक मैच में छिहत्तर रन, एडन मार्करम पांच मैच में एक सौ सैंतालीस रन, सैंतीस का एवरेज है, और टी स्टब्स का एक मैच में चौबीस का एवरेज है, मुल्डर का एक मैच में सैंतीस का एवरेज है। तो अगर हेड टू हेड की परफॉर्मेंस की बात करें तो रेजा हेंड्रिक्स, मार्कराम बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, चूंकि रिकेल्टन अच्छे बैट्समैन हैं तो पिछले मैच में तो तगड़ा खेला था। फर्स्ट इनिंग में आप इनको ड्रॉप कर सकते हो या रोटेट कर सकते हो, सेकेंड इनिंग में जरूर रखना। एडन मार्कराम दो मैच में एक विकेट, मुल्डर तीन मैच में तीन विकेट, पी क्रगर एक मैच में चार विकेट, बी फॉर्चून तीन मैच में चार विकेट, और यहाँ पे लिजार्ड विलियम्स भी तीन मैच में दो विकेट, सब बाकी सबका एक एक विकेट है। तो यहाँ से बी फॉर्चून थोड़ा सा फिर से इंपॉर्टेंट बन रहा है खिलाड़ी, खासतौर से फर्स्ट इनिंग में विकेट चटका ही लेता है। देखते हैं आज क्या रिकॉर्ड रहता है। अब यहां से प्लेयर्स के स्टेट्स और रिकॉर्ड्स क्या कहता है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो मुझे लगता है कि Reeza Hendricks first inning second inning में अच्छा खेलता है। आप लोग सेकंड इनिंग में आप इसे ट्राई जरूर करना, बट फर्स्ट इनिंग में भी रोटेट जरूर करना। फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेलता है। रिकेल्टन जो है सेकंड बैट में ये भी जो है अच्छा खेलता है, और ब्रिजके जो है सेकंड बैट में इसका भी परफॉर्मेंस जो है वो बढ़िया रहता है। Aiden Markram second bat, ठीक है, फर्स्ट बैट में कई बार धोखा देकर चला जाता है। टी स्टब्स बोथ परफॉर्मेंस सही है, बोथ परफॉर्मेंस आप इसका लीजिए, दोनों परफॉर्मेंस अच्छा होता है। मुल्डर जो है आपको फर्स्ट बैट में अच्छा खेलता है, फर्स्ट बैट में अच्छा खेलता है। और अगर फर्स्ट बैट होता है तो मुझे लगता है कि टॉप थ्री में से किसी एक दो प्लेयर को ड्रॉप करके आप मुल्डर के साथ जा सकते हो। क्रगर की बात करें, ये भी फर्स्ट बैट में खिलाड़ी अच्छा है, फर्स्ट बैट और फर्स्ट बॉल, ठीक है। बी फॉर्चून बोथ परफॉर्मेंस है दोनों इनिंग में, और बाटमैन जो है वो फर्स्ट बॉल में विकेट जो है वो अच्छा लेता है बाटमैन का, और पीटर जो है ये भी फर्स्ट बॉल में अच्छा विकेट लेके जाता है, और आपके लिजार्ड विलियम्स जो है ये भी फर्स्ट बॉल में अच्छा विकेट लेके जाता है। तो फिलहाल ये परफॉर्मेंस है, ठीक है। बाकी परफॉर्मेंस के अगेंस्ट भी आप जा सकते हैं, क्रिकेट है भाई, कुछ भी हो सकता है। तो ये इस तरीके से रिकॉर्ड आपके सामने दिखाई दे रहा है। बाकी ये तीन टीम मैंने बनाया है, अब इसी तीन टीम को आप उलट देना अगर साउथ अफ्रीका की टीम बैट फर्स्ट करती है तब। अगर साउथ अफ्रीका की टीम बैट फर्स्ट करती है तो फिर उस केस में आप पहला टीम बनाओगे जब इन दोनों को रखोगे, ठीक है। पहला टीम जब बनाओगे तो इन दोनों को रखोगे, यानी कि दोनों ओपनर बैट्समैन को। दूसरा जब टीम बनाओगे तो यहां पर आप किसे रखोगे, एक ओपनर को, यानी कि हेंड्रिक्स, यानी हेंड्रिक्स को रख सकते हो या फिर रिकेल्टन को रख सकते हो, दोनों में से किसी एक को ले लिया। इसके बाद तीन नंबर के खिलाड़ी, तीन नंबर के खिलाड़ी कौन होगा, ब्रिज के होगा, तो फिर आप किसको रखोगे, ब्रिज के को, ठीक है। और इसके बाद किसे रखोगे, एक चार नंबर का खिलाड़ी फिर कौन हो सकता है, या तो एडन मार्करम या फिर टी स्टब्स, इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। तो ये रोटेशन जो है आपको करना पड़ेगा अगर साउथ अफ्रीका बैट फर्स्ट करती है तब। और अगर आप नहीं कर पाओगे या कुछ भी कंफ्यूजन होता है कमेंट जरूर करो दोस्तों, ताकि मैं आप लोगों को इस तरीके से पैटर्न पे बनाकर वीडियो आपको, वीडियो कह रहा हूं, टीम जो है वो टेलीग्राम पर दे सकूं। बाकी आठ साढ़े आठ बजे मैं आपको ये बता दूंगा कि कौन किस सेक्शन से कैप्टेंसी जो है बनने के चांसेस जो है वो सबसे ज़्यादा है, और उसी टाइम पर फिर मैं आपको टीम भी प्रोवाइड करा दूंगा। तो आई होप आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।